तो स्वागत है आप सभी का आज की इस नई वीडियो के अंदर। आज हम देखने वाले हैं कक्षा ग्यारहवीं जो आपकी प्रश्न बैंक है उसका यहाँ पर अध्याय नंबर पंद्रह उसका पूरा हल देखने वाले हैं। तो यहाँ से हम सभी की एक से सभी उत्तर देखेंगे और एक भी नहीं छोड़ेंगे, तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए। यहाँ पर पहला प्रश्न हम देख लेते हैं, विभेदन को स्पष्ट कीजिए। तो जो इसका उत्तर है, तो यहाँ पर उत्तर है दिया हुआ है, विभेदन को स्पष्ट कीजिए। तो इसका जो उत्तर है, सरल अभिविविध विद्युत कोशिकाओं में किसी विशेष कार्य के लिए होने वाले इस रूपांतरण को विभेदन कहते हैं। तो यहाँ से इसे आपको अच्छे स्क्रीनशॉट कर लेना है। उसके बाद हमें यहाँ पर दिया है, वृद्धि को परिभाषित कीजिए। किसी कोशिका अंग अथवा जीव शरीर के आकार एवं आयतन में होने वाला स्थायी व अनुत्क्रमणीय परिवर्तन जिसके परिणाम स्वरूप उसका शुष्क भार बढ़ता है, वृद्धि कहलाती है। उसके बाद है आपका जो चित्र बनाना है, इसमें आपको आप अच्छे से स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा। यहाँ पर पूरा चित्र आपको दिया हुआ है, बिल्कुल आप देख सकते हैं, यही वाला चित्र आपको बनाना है। वृद्धि चक्र का चित्र बनाइए। तो यहाँ पर आप इसको अच्छे से यहाँ पर स्क्रीनशॉट कर सकते हैं। इस चित्र को आप कर लीजिए, ये आपके बहुत ही बड़े ही काम का है चित्र, और नहीं तो आप इसको अपनी नोटबुक में बना लीजिए। उसके बाद है हमारा अगला अगला दिया हुआ है प्लास्टिसिटी क्या है। तो प्लास्टिसिटी क्या है हम यहाँ पर देख लेते हैं। पौधे पर्यावरण के प्रभाव के कारण या जीवन को विभिन्न चरणों से चरणों में चरणों पथों का अनु, अनुसरण करते हैं ताकि विभिन्न तरह की सूचनाओं का गहन कर सकें। इस क्षमता को प्लास्टिसिटी प्लास्टिसिटी कहते हैं। उसके बाद हमारा, इसके बाद हमारे लघु उत्तरीय प्रश्न स्टार्ट होते हैं। लघु उत्तरीय प्रश्न स्टार्ट होते हैं। तो लघु उत्तरीय प्रश्न में यहाँ पर हमारा पहला प्रश्न है, ऑक्सिन हार्मोन के तीन कार्य लिखिए। तो यहाँ पर ऑक्सिन हार्मोन के कार्य यहाँ पर आपको बताए गए हैं। तो ऑक्सिन हार्मोन का पहला कार्य कोशिकाओं के द्विगुणन को प्रेरित करता है। ऑक्सिन कोशिकाओं के द्विगुणन को प्रेरित करता है। उसके बाद है हमारा, यह अनिषेक फलित फलों के निर्माण को प्रेरित करते हैं। उसके बाद है हमारा, आम के बगीचों में कई फलों को झड़ने से रोकने के लिए भी इनका उपयोग किया जाता है। तो यहाँ से आप इसका पूरा अच्छे से यहाँ से यहाँ तक का पूरा स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा। उसके बाद हम अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न हमारा दिया हुआ है, यहाँ पर दिया हुआ है जिब्रेलिन के कार्य लिखिए। तो यहाँ पर फर्स्ट है, यहाँ पर इन सभी को आप अच्छे से स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा। यहाँ पर पहला दिया हुआ है, आप देख सकते हैं, ये पौधों में पुष्पन एवं फलों के परिवर्धन में सहायता पहुंचाती हैं। इनका उपयोग जीवन रहित अंगूर के उत्पादन में किया जाता है। इनके छिड़काव से द्विवर्षीय पौधों पौधों को एक वर्षीय पौधों में परिवर्तित किया जाता है। उसके बाद हम इनके आगे देख लेते हैं। आगे दिया हुआ है साइटोकाइनिन हार्मोन के कार्य लिखिए।
तो इसका जो पहला फर्स्ट है, ये कोशिका विभाजन को प्रेरित करते हैं, इनके लिए ऑक्सीजन का ऑक्सीजन का होना आवश्यक है। उसके बाद इसके बाद है इनका प्रयोग बीजों तथा पौधों के दूसरे अंगों की प्रसुप्ति नष्ट करने के लिए भी किया जाता है। उसके बाद हमारा अगला प्रश्न है एब्सिसिक अम्ल के कार्य लिखिए। तो एब्सिसिक अम्ल के कार्य लिखिए, तो यहाँ पर आप मस्त देख लीजिएगा, इसका स्क्रीनशॉट करना चाह रहे स्क्रीनशॉट भी कर सकते हैं। इस इनके प्रयोग से अनाओं के अनुकरण को रोका जा सकता है। इसके प्रयोग द्वारा जीवों एवं कालिकाओं की प्रसुप्ति को बढ़ाया जाता है। एब्सिसिक एब्सिसिक अम्ल का प्रमुख कार्य पत्तियों तथा दूसरे पादप अंगों में जीवन जी जीर्णता को बढ़ाना बढ़ाना होता है। उसके बाद हम दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पर हम पहुँच चुके हैं जल्दी जल्दी में। तो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है जो हमारे, इन सभी को आप अच्छे से लिख लीजिएगा। इसके बाद इसका जो उत्तर है, दीप्तिकालिका को परिभाषित करते हुए अल्प दीप्तिकालिता काली एवं दीर्घ दीप्तिकाली पौधों को स्पष्ट कीजिए। तो यहाँ पर हम सबसे पहले दीप्तिकालिता समझ लेते हैं क्या होता है। तो दीप्तिकालिता जो क्या होता है वो आप देख सकते हैं। कुछ पौधों में पुष्पन पौधों सिर्फ प्रकाश और अंधकार की अवधि पर ही निर्भर नहीं करता, बल्कि उसकी सापेक्षित अवधि पर निर्भर करता है। इस घटना को दीप्तिकालिकता कहते हैं। उसके बाद है अल्प अल्पदीप्ति पौधा। ऐसे पौधे जो क्रांतिक अवधि की तुलना में कम प्रकाश अवधि की उपस्थिति में पुष्पन का प्रदर्शन करते हैं। तो उसके बाद है दीर्घ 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 दीप्तिकाली पौधा। पहले हमने देखा था अर्ध बोल, क्या बोलते हैं इसे, जो है हमारा अल्पदीप्ति पौधा। उसके बाद हम यहाँ पर ये जो ये सभी अल्पदीप्ति पौधे की परिभाषा है पूरा, यहाँ से आप इसको अच्छे से नोटबुक से लिख लीजिएगा। और मैं आपको बता दूँ, कंफ्यूज मत होना, ये पूरा आंसर सही है। और यदि कोई गलत बताता है तो उसकी आप बिल्कुल ना माने, क्योंकि ये जो हमारा है सौ परसेंट सटीक उत्तर हम आपको प्रोवाइड करा रहे हैं। उसके बाद हमारा अगला है अगला है दीर्घ दीप्तिकाली पौधा। तो यहाँ पर है दीप दीर्घ दीप्तिकाली पौधे में पहला है ऐसे पौधे जिन्हें पुष्पन के लिए क्रांतिक अवधि से अधिक प्रकाश चाहिए, दीर्घ दीप्तिकाली कहलाते हैं। उसके बाद हमारा अगला है और यहाँ पर अगला प्रश्न है हमारा बसंतीकरण क्रिया को स्पष्ट कीजिए एवं इन इसका महत्व बताइए। तो बसंतीकरण की क्रिया को स्पष्ट करना है तो इसका महत्व बताना है। तो इसका जो उत्तर है हम बिल्कुल आपको दिखा रहे हैं, तो यहाँ पर देखते लीजिए। और यहाँ पर हम आप देख लीजिए बसंतीकरण क्या है, तो इसको आपको अच्छे से स्क्रीनशॉट कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बसंतीकरण बसंतीकरण क्या है तथा इसकी जो है एक एक आपको डिटेल में सभी चीज़ लिखी है। यहाँ से इतना ही है, तो यहाँ से आप देख लीजिएगा पूरा। और यहाँ से बसंतीकरण क्या है, इसका महत्व बताइए। यहाँ पर आपको क्या करना है, इसको अच्छे से स्क्रीनशॉट कर लेना है और यहाँ से स्क्रीनशॉट करते हुए अब हम देखते हैं कुछ पौधों में पुष्पन के लिए एक उचित दीप्तिकाल के अतिरिक्त जीवन चक्र की प्रारंभिक अवस्थाओं में कम ताप उपचार आवश्यकता होती है। कम ताप उपचार के बिना इन पौधों में जो में जनन अवस्था प्रारंभ नहीं होती, अतः वसंतीकरण जल अवशोषित बीजों, थोड़े अंकुरित बीजों तथा नवांकुरों से कुछ समय के लिए दिया गया है। निम्न ताप उपचार है जिसके कारण उसमें पुष्पन का समय शीघ्रता से आता है। उसके बाद हम इसका जो है महत्व देख लेते हैं। महत्व अभी आपको लिखना है, आप प्रश्न में भी आप देख सकते हैं महत्व भी यहाँ पर दिया गया है। तो पहला हमारा जो महत्व है, द्विवर्षी पौधों में इसके कारण प्रथम वर्ष में ही पुष्पन हो जाता है। उसके बाद इसके कारण पौधों पौधे शुष्कता एवं शीत के प्रति प्रतिरोधी हो जाते हैं। इसके साथ साथ अनेक कवक रोगों के प्रति भी प्रतिरोधकता में वृद्धि हो जाती है। इसके द्वारा पैदावार में बढ़ोतरी होती है। तो इसका जो आपका आंसर है पूरा लिख लेना है स्क्रीनशॉट करके। और यहाँ पर हमारे सभी उत्तर आप सही खत्म होते हैं, हमने एक भी आंसर नहीं छोड़ा है। और यहाँ से इन सभी को आपको अच्छे से लिख लेना है। और अब बताइए अब वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। और यहाँ पर एक अच्छा सा आपका कमेंट करना तो बिल्कुल ना भूलें। और इन सभी के आपको अच्छे से स्क्रीनशॉट एक एक से कर लेने हैं और अभी का अभी लिख कर याद करना स्टार्ट कर दीजिए। और यहाँ पर हम आपको सभी विषय की सॉल्यूशन हम आपको प्रोवाइड करा दिए हैं। और यहाँ पर यहाँ पर जो बायोलॉजी के शुरू के जितने भी चैप्टर हैं हम मैंने सबने कब सब कंप्लीट करवा दिए हैं। तो प्लेलिस्ट में लिंक है, इन सभी प्लेलिस्ट को एक बार दोबारा देख लीजिए और इन सभी को अच्छे से याद कर लीजिए, करिए याद। उसके बाद हम वीडियो को अब यहीं पर समाप्त कर देते हैं। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। उसके बाद है थैंक्स फॉर वॉचिंग।